हे गाइस, कैसे हैं आप सभी। आज हम बात करने वाले हैं HTTP request headers के बारे में। जब भी हम एक क्लाइंट से सर्वर को रिक्वेस्ट भेजते हैं तो कुछ हेडर्स यूज़ होते हैं। अब कई बार क्या होता है कि हमें पता ही नहीं चलता वो हेडर्स क्या है, उनका मतलब क्या है। आज हम यही सारी चीज़ें इस वीडियो में जानेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये एक डमी रिक्वेस्ट है। जब भी हम क्लाइंट से सर्वर के पास रिक्वेस्ट भेजते हैं तो वो कुछ इस फॉर्म में जाती है हमेशा। तो हम इन्हीं सारे हेडर्स के बारे में बात करने वाले हैं। तो चलिए एक एक करके स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं होस्ट हेडर के बारे में। होस्ट हेडर क्या होता है कि जब भी हम रिक्वेस्ट भेजते हैं ए से बी पर, तो होस्ट हेडर क्या बताता है कि उसको किसके पास जाना है। एग्जाम्पल से समझते हैं। अगर क्लाइंट रिक्वेस्ट भेज रहा है तो सर्वर पे क्या होता है, कई सारी वेबसाइट जो होती हैं वो होस्टेड होती हैं। जैसे यहाँ पर हमारे केस में ए डॉट कॉम भी है, बी डॉट कॉम भी है और सी डॉट कॉम भी है। तो अगर हम रिक्वेस्ट देखें तो हम रिक्वेस्ट में यहाँ पर उसको बोल रहे हैं कि हमें ए डॉट कॉम के पास हमें रिक्वेस्ट को भेजना है। तो इस केस में क्या होगा कि होस्ट जो है वो बी डॉट कॉम पे नहीं जाएगा, सी पे नहीं जाएगा, सीधा सर्वर के पास जाएगा और सर्वर को बोलेगा कि मुझे ए डॉट कॉम के पास जाना है, और जो उसकी रिक्वेस्ट है वो सक्सेसफुल हो जाएगी हमारे इस केस में। यूजर एजेंट हेडर की बात करते हैं। इसमें क्या होता है कि जब भी आपकी रिक्वेस्ट जनरेट होती है तो आप किसी ना किसी ब्राउजर को यूज करते हो, तो वो ब्राउजर मोजिला का भी हो सकता है या क्रोम भी हो सकता है। तो उसी की डिटेल्स जो होती हैं वो यूजर एजेंट में आपकी जाती हैं। चलिए एक्सेप्ट हेडर के बारे में बात करते हैं। एक्सेप्ट हेडर क्या होता है, ये सर्वर को जाके बताता है कि आप जो मुझे रिस्पॉन्स भेजोगे वो मुझे प्लेन टेक्स्ट की फॉर्म में भेजना, या तो एच टी एम एल टेक्स्ट की फॉर्म में भेजना, या तीसरी फॉर्म जो है हमारी एक्स डी वाई वाली, इस फॉर्म में मुझे भेजना। तो अब यहाँ पर एक रोल आता है, अगर आप यहाँ पे देखोगे Q equals to zero point five और 0.8 लिखा हुआ है और यहाँ कुछ नहीं लिखा हुआ है इसमें। तो इसका मतलब क्या होता है, क्यू को बेसिकली डिनोट करते हैं हम क्वालिटी से। तो सबसे पहले देखते हैं जहां पर नहीं लिखा हुआ, जहां पर नहीं लिखा होता बाय डिफॉल्ट हम उसको वन कंसीडर करते हैं। क्यू की जो वैल्यू होती है वो जीरो और वन के बीच में होती है, मतलब जहां पर नहीं है हम इसको वन कंसीडर करेंगे। तो जहां पर नहीं होती है हमारी सबसे पहली प्रायोरिटी यही होती है कि हमें जो फॉर्मेट है डेटा का वो इस फॉर्म में चाहिए, हमारे केस में टेक्स्ट एच टी एम एल के फॉर्म में चाहिए। अगर किसी वजह से आप वो नहीं दे पाते हो तो आपको क्या करना है, सेकंड जो हमारी क्वालिटी है इस पे जाना है, 0.8 जो बड़ा है हमारा, तो हमें इस फॉर्मेट में चाहिए। अच्छा चलो इसमें भी नहीं दे सकते तो हमारी जो लीस्ट प्रायोरिटी है टेक्स्ट प्लेन वाली Q equals to zero point five वाली, इसमें दे देना आप क्वालिटी का। तो एक्सेप्ट हमेशा यही बताता है कि मैं किस फॉर्म में डेटा जो है वो एक्सेप्ट करूंगा। नेक्स्ट देखते हैं एक्सेप्ट कैरेक्टर सेट हेडर जो है हमारा, ये बेसिकली ये बताता है कि जब आप डेटा मुझे भेजेंगे तो वो किस कैरेक्टर सेट का होना चाहिए, वो I S O का होना चाहिए, यूनिकोड का होना चाहिए, कौन सा होना चाहिए। तो आप इसमें बताओगे, क्लाइंट बताता है कि मैं ये ये सपोर्ट करता हूँ जो फॉर्मेट्स हैं, आप इन दोनों में से कोई भी एक भेज दो। अब यहाँ पर भी जैसे हमने लास्ट भी क्वालिटी की बात की, यहाँ पर क्वालिटी के बारे में कुछ भी नहीं लिखा हुआ, तो ये हमारी हाईएस्ट प्रायोरिटी है, हमें ये चाहिए। अगर आप ये नहीं दे सकते किसी भी रीजन से तो आप जो हमारी सेकंड चॉइस है 0.8 है, जिसमें हमारी क्वालिटी 0 और 1 से बीच में जो होती है, तो आप इसको दे दीजिए। अब नेक्स्ट हेडर जो है हमारा एक्सेप्ट एनकोडिंग। अब क्या होता है कि जब भी हम डेटा ए पॉइंट से बी पॉइंट पे भेजते हैं तो यूजुअली हम उसको कंप्रेस करके भेजते हैं, सो that कि क्या हो कि डेटा हमारा इंटैक्ट रहे और जो हमने भेजा है वो हमारा बैंडविड्थ भी कम ले। तो इस वजह से हम क्या करते हैं, उसको कंप्रेस करते हैं। तो कंप्रेस करने के बाद क्या होता है, जो क्लाइंट है वो सर्वर को ये बताता है कि मैं जो एल्गोरिदम्स है वो ये सपोर्ट कर रहा हूं, आप कोशिश करना इन्हीं में मुझे भेजना। अब यहाँ पर जो हमारी प्रायोरिटी है जीजिप जो है इसकी प्रायोरिटी ज्यादा है। अब हम सर्वर को बोलेंगे कि आप इसी में करके देना, अगर इसमें नहीं करके दे सकते तो आप कंप्रेस में करके देना, जो कि हमारी लीस्ट प्रायोरिटी होती है।
तो ये हमारा होता है एक्सेप्ट एनकोडिंग हेडर। नेक्स्ट है हमारा एक्सेप्ट लैंग्वेज हेडर। ये बेसिकली क्या बताता है कि आप क्लाइंट कौन सी लैंग्वेज सपोर्ट करता है और वो कौन सा प्रेफरेंस दे रहा है कि मुझे कौन सी लैंग्वेज जो है वो चाहिए। अब हमारा इस वही सेम क्वालिटी वाला केस यहाँ पर भी आ जाता है। अगर डीए वाला जो है हमारी फर्स्ट प्रायोरिटी, हमें मतलब यही चाहिए, अगर ये नहीं दे सकते किसी भी रीजन से तो जो हमारा सेकंड है जिसमें 0.8 है क्वालिटी हमने मेंशन की है वो देना। अच्छा चलो ये भी नहीं दे सकते तो हमारी जो लीस्ट है 0.7 वाला ये दे देना बेसिकली। नेक्स्ट आ जाता है हमारा ऑथोराइजेशन हेडर। अब कई बार क्या होता है कि आप किसी रिसोर्स को एक्सेस करना चाहते हो तो आपसे क्रेडेंशियल मांगे जाते हैं यूजर नेम और पासवर्ड की फॉर्म में, कई बार आपने देखा भी होगा। तो ऑथोराइजेशन हेडर जो होता है हमारा इसीलिए यूज होता है कि हम उसमें अपने क्रेडेंशियल्स को डालें और भेजें। सबसे बेसिक तरीका जो होता है वो बेसिक ऑथेंटिकेशन का हम लेके चल सकते हैं। इसमें हमारा यूजर नेम और पासवर्ड जो होता है वो एनकोड होकर सर्वर के पास जाता है प्रोसेस होने के लिए। तो ऑथोराइजेशन हेडर जो होता है उसमें हमारी डिटेल जो होती है सर्वर के पास जाती है। अब नेक्स्ट होता है हमारा बीयरर, ये भी ऑथेंटिकेशन की फॉर्म है। नेक्स्ट हमारा जो होता है एपीआई की फॉर्म में जाता है, डाइजेस्ट ऑथेंटिकेशन होता है। उसके बाद हॉक ऑथेंटिकेशन भी होता है हमारा, फिर एडब्ल्यूएस ऑथेंटिक, मतलब ये मैकेनिज्म्स है। वैल्यूज आप देखेंगे तो ऑथोराइजेशन का जो हेडर है वो सेम है, बस वैल्यूज हमारी चेंज हो रही हैं। तो ये अलग अलग ऑथेंटिकेशन के मैकेनिज्म्स होते हैं जो अकॉर्डिंगली अपने हिसाब से वैल्यूज को सर्वर के पास भेजते हैं। तो ऑथोराइजेशन हेडर का क्या यूज होता है कि वो यूजर नेम और पासवर्ड को सर्वर के पास पहुंचाए। अब वो इनक्रिप्टेड फॉर्म में भी हो सकता है, एनकोडेड फॉर्म में भी हो सकता है, डिपेंडिंग अपॉन the application की उसने किस फॉर्म में मांगा है। चलिए प्रॉक्सी ऑथोराइजेशन के बारे में बात करते हैं। ये हेडर भी क्या होता है, सेम ऑथोराइजेशन हेडर की तरह ही काम करता है, बट इसमें क्या होता है कि जो प्रॉक्सी होती है वो आपसे ऑथोराइजेशन मांगती है, सर्वर नहीं मांगता है आपसे। मतलब जब भी आप क्लाइंट से सर्वर को रिक्वेस्ट भेजेंगे तो कई बार क्या होता है मिडल में प्रॉक्सीज भी होती हैं। तो प्रॉक्सीज क्लाइंट को क्या बोलते हैं कि आप अपने आप को ऑथेंटिकेट करिए और मुझे बताइए कि आप कौन है। तो सेम वही ऑथोराइजेशन वाला चीज जो होता है वो हम यहाँ पे भी फॉलो करते हैं, बट जो हेडर होता है वो प्रॉक्सी ऑथोराइजेशन हेडर में जाता है और ये डिनोट करता है कि जो हमने डिटेल्स डाली हैं वो प्रॉक्सी के लिए डाली है बजाय कि सर्वर के। नेक्स्ट हम बात करते हैं कुकी हेडर के बारे में। कुकी हेडर बेसिकली क्या करते हैं, एडिशनल इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं सर्वर को। अगर इनका एक मेन यूज देखा जाए तो जो हमारा क्लाइंट होता है उसको यूनिकली आइडेंटिफाई करते हैं कुकीज। कुछ वैल्यू होती है और आपके कुकी का कुछ नाम होता है जो डिपेंड करता है डेवलपर ने क्या दिया है बेसिकली। उसके बाद क्या होता है कि जब भी आप रिक्वेस्ट करते हैं सर्वर को तो एक यूनिक वैल्यू जो होती है वो आपके सिस्टम से एसोसिएट हो जाती है और जब भी आप सर्वर को रिक्वेस्ट करते हैं तो वो आपको यूनिकली आइडेंटिफाई कर लेता है उससे। तो बेसिकली ये हमारा कुकी का काम होता है कि एडिशनल इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कराना। अब हम एक्सपेक्ट हेडर के बारे में बात करें तो बेसिकली ये क्या करता है, कई बार क्या होता है कि जब हम रिक्वेस्ट कर रहे होते हैं सर्वर से, जो हमारी रिक्वेस्ट बॉडी होती है वो बहुत ज़्यादा बड़ी होती है, तो उस केस में क्या होता है कि हम सर्वर को ये बताते हैं एक्सपेक्ट हेडर के थ्रू कि हम जो डेटा भेजने वाले हैं उसकी जो लेंथ है वो बहुत ही ज़्यादा है, तो आप प्रिपेयर रहो उसके लिए। तो एक्सपेक्ट हेडर इसलिए यूज होता है। तो चलिए बात करते हैं if-match header के बारे में। इसको समझने से पहले हम एक चीज समझते हैं कि कोई भी चीज अगर सर्वर पे स्टोर होती है, अगर लेट्स एज्यूम एक केक डॉट जेपेग जो इमेज है अगर ये सर्वर पे स्टोर होगी तो इसका मतलब क्या है कि उसके कॉरस्पॉन्डिंग एक ये वैल्यू होगी। इस वैल्यू को हम रैंडमली जनरेट करते हैं और ये जो वैल्यू होती है हर रिसोर्स के लिए डिफरेंट होती है। जैसे कि आप देख सकते हैं एप्पल डॉट जेपीजी एक इमेज है हमारी और इसकी जो रिसोर्स वैल्यू है वो दूसरी है, तो ये कभी सेम नहीं हो सकती किसी भी रिसोर्सेज के लिए। तो इसी को ही हम ई टैग बोलते हैं। ई टैग मतलब एंटिटी टैग बेसिकली। अब दूसरी चीज, जब भी हम सर्वर को रिक्वेस्ट करते हैं किसी चीज के लिए, क्लाइंट से अगर हमारी रिक्वेस्ट है वो सर्वर के पास गई, हमने एक इमेज मांगी, लेट्स सपोज केक वाली इमेज हमें चाहिए, तो हमने सर्वर के पास भेजा। अब नेक्स्ट बात करते हैं, अब लेट्स एज्यूम आपको केक की इमेज चाहिए, तो आपने रिक्वेस्ट जो है वो भेजी सर्वर के पास। अब यहाँ बीच में ना कैशिंग सर्वर होता है, अब ये रिक्वेस्ट इसको तो पता नहीं है केक वाली इमेज को, इसके पास तो नहीं है क्योंकि अब लेट्स एज्यूम आपको केक वाली इमेज जो है आपको वो सर्वर से चाहिए, तो आपने रिक्वेस्ट फॉरवर्ड की कैशिंग सर्वर के पास, इसको तो पता नहीं अभी क्या है, तो ये सर्वर को जो रिक्वेस्ट है आपकी वो आगे फॉरवर्ड कर देगा। तो सर्वर क्या करेगा, आपकी जो केक वाली इमेज है वो इसके पास फॉरवर्ड कर देगा, और फॉरवर्ड करने के बाद क्या करेगा, इसको बोलेगा कि पांच मिनट के लिए स्टोर करनी है आप, ठीक है। और ये स्टोर करने के बाद क्या करेगा, आपको रिक्वेस्ट भेज देगा, और इसको स्टोर करने के बाद क्या होगा, जो रिस्पॉन्स होगा वो आपको भेज देगा। अब लेट्स एज्यूम आपको वो फिर से डाउनलोड करनी है, तो अब आप रिक्वेस्ट भेजेंगे तो वो मेन सर्वर के पास नहीं जाएगी, अब वो इसी के पास ऑलरेडी स्टोर्ड इमेज है, तो वो आपको डायरेक्टली यहीं से भेज देगा आपको। वो ये चीज कॉन्टिन्यूसली चलती रहेगी, आप जितनी बार भी मांगेंगे। बट अगर आप दस मिनट बाद मांगते हैं, अभी तक तो आप तुरंत ही मांग रहे थे, दो मिनट बाद, तीन मिनट बाद, बट लेट्स एज्यूम आपको दस मिनट बाद चाहिए, तो उस केस में क्या होता है कि वो जो कंटेंट यहाँ पर पड़ा होता है वो एक्सपायर हो जाता है। तो उसके बाद क्या होता है कि रिक्वेस्ट फिर सर्वर के पास जाती है और सर्वर उसको फिर से नया रिसोर्स भेजता है, मतलब नई इमेज भेजता है, इमेज वही सेम होती है बट वो नई भेजता है, और वो क्लाइंट के पास आ जाती है और फिर से वो पांच मिनट के लिए स्टोर हो जाता है। तो ये जो प्रोसेस होता है ये बेसिकली कैशिंग वाला प्रोसेस होता है, जो हम रिक्वेस्ट हम सर्वर को भेजते हैं। बीच में इनका रोल होता है जो ये थोड़ी देर के लिए हमारा जो रिसोर्स होता है उसको स्टोर करके रखते हैं। अब बाय डिफॉल्ट क्या होता है, कैशिंग सर्वर तो होते ही हैं बड़ी कंपनीज के, बट हमारा जो ब्राउजर होता है, मोजिला हो गया या क्रोम ब्राउजर हो गया, उसमें भी बाय डिफॉल्ट कैशिंग का मैकेनिज्म होता है, तो वो थोड़ी देर के लिए आपका जो वेबसाइट है या इमेज है उसको कैश करके रख लेते हैं। अब ये जो केक डॉट जेपेग की मैंने बात की है, ये वही रिसोर्स है जहां पर मैंने इसके पीछे बात की थी। इसको कैसे पता कि हम केक वाली इमेज के बारे में बात कर रहे हैं, ये इसको यूनिकली ऐसे आइडेंटिफाई कर पा रहा है क्योंकि इसके पास एंटिटी टैग है, ये बस एंटिटी टैग से चीजों को पहचानता है। तो अब हम बात करते हैं if-match header के बारे में। अब हमें ये भी समझ में आ गया एंटिटी टैग, तो चलिए अब बात करते हैं। अब सबसे पहले इस रिक्वेस्ट को समझते हैं, रिक्वेस्ट क्या कर रही है। अब यहाँ पर हमारा जो होस्ट है वो इंडियन पीपल डॉट कॉम है, और यहाँ पर हम रिसोर्स अपडेट करने की कोशिश कर रहे हैं जो कि है अमन, उसकी आईडी। तो यहाँ पर एक इफ मैच का हेडर और यहाँ पर ई टैग हमने दिया हुआ है। तो हम इस रिक्वेस्ट में ये बोलने की कोशिश कर रहे हैं कि हमने अमन की आईडी को अपडेट करना है अगर उसकी if match value जो है वो सेम है, मतलब जो ई टैग है अमन से एसोसिएटेड एक ई टैग होगा हमारे पास सर्वर में, अगर वो सेम है जो मैं भेज रहा हूँ तो अमन की जो आईडी है उसको अपडेट कर, ठीक है। तो बेसिकली अगर तो ये एंटिटी टैग वहां पर होगा सर्वर के पास, तो उस केस में क्या होगा, रिक्वेस्ट हमारी सक्सेसफुल हो जाएगी, डेटा जो है वो अपडेट हो जाएगा। बट लेट्स एज्यूम हमारे जो एंटिटी टैग है वो सेम नहीं है, डिफरेंट है, या कुछ वहां पे चेंजेस हुए हैं, तो हमारा जो होगा वो प्री कंडीशन फेल्ड का हमारे पास एरर मैसेज आ जाएगा और स्टेटस कोड जो होगा वो 412 का हमारे पास आ जाएगा। तो चलिए इफ नन मैच हेडर के बारे में बात करते हैं। अब ये बेसिकली क्या होता है, उससे अपोजिट काम करता है, ये जो if-match header जैसे काम करता है सेम उसी तरीके से काम करता है, बट अपोजिट वे में करता है।
तो ये डायग्राम समझने से पहले हम एक चीज़ समझ लेते हैं। अब बेसिकली क्या होता है कि जब भी आप किसी रिसोर्स के लिए सर्वर पे रिक्वेस्ट करते हैं तो वो रिक्वेस्ट सक्सेसफुल होने के बाद हमारा जो ब्राउज़र होता है उस रिसोर्स को, उस रिक्वेस्ट से जो भी रिसोर्स आए उसको टेम्परेरीली अपने कैश में सेव कर लेता है, सो that कि अगर आप अगली बार उसको रिक्वेस्ट कर रहे हैं तो आपका टाइम सेव हो जाए, आपका जो बैंडविड्थ है वो सेव हो जाए आपकी। तो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं इंडियन पीपल डॉट कॉम जो हमारा होस्ट है, और यहाँ पर बोल रहे हैं हम अमन की आईडी आप मुझे ला के दो, ठीक है। नीचे एक हेडर है इफ नन मैच और उसका कुछ एंटिटी टैग है। यहाँ पर हम बोल रहे हैं कि अगर ये एंटिटी टैग सर्वर के पास सेम नहीं है, अगर ये सेम नहीं होगा इसका मतलब वहाँ पे चेंजेस हुए हैं, वैल्यू में अपडेट हुआ है, तो हम यहाँ पर बोलेंगे कि ठीक है अगर उसकी वैल्यू में चेंज हुआ है तो आप मुझे रिस्पॉन्स को रिकैलकुलेट करो और मुझे भेजो, मतलब नया जनरेट करो रिस्पॉन्स और उसको आप मेरे पास भेजो, पुराना कैश वाला मत भेजना मेरे पास, क्योंकि ये जो रिक्वेस्ट होती है हमारे कैशिंग सर्वर जो होते हैं उनसे होके जाती है। तो हम उन्हें बता रहे हैं कि अगर इसकी ई टैग वैल्यू जो है अगर चेंज हुई है तो आप सर्वर के पास जाओ और नया रिस्पॉन्स लेके फिर मेरे पास आना। तो जैसा कि हमने एग्जाम्पल में समझा, अगर वो मैच नहीं करेगा जो हमने यहाँ पे ई टैग भेजा और वहाँ पे ई टैग जो है सर्वर के पास, अगर वो दोनों मैच नहीं कर रहे हैं तो रिकैलकुलेट होगा रिस्पॉन्स और आपके पास नया रिस्पॉन्स आएगा, वो कैशिंग सर्वर वाला रिस्पॉन्स नहीं आएगा क्योंकि ई टैग वैल्यू जो है वो चेंज हो चुकी है। अगर ई टैग वैल्यू जो है वो सेम है सर्वर के पास, जो कैशिंग सर्वर है हमारा उसके पास और आपके पास, तो वो बोलेगा ठीक है आप कैशिंग वाला ही डेटा ले लो क्योंकि डेटा में तो कोई चेंजेस ही नहीं हुए हैं। तो ये जो हमारा काम होता है ये if none match header का काम होता है। तो चलिए बात करते हैं इफ मॉडिफाइड सिंस हेडर के बारे में। ये हेडर क्या करता है, ये सर्वर के पास जाता है और सर्वर से पूछता है कि ये जो रिसोर्स मैं आपको बोल रहा हूँ भेजने के लिए, इसमें क्या इस डेट के बाद कोई चेंजेस हुए हैं, क्योंकि जब भी आप ये हेडर भेजेंगे तो उसके साथ आप डेट देंगे एक, तो उस डेट का मतलब होता है कि अगर जो रिसोर्स मैं बोल रहा हूँ वो मुझे चाहिए, अगर उसमें कोई चेंजेस हुए हैं तो, तो आप मुझे वो नया रिसोर्स भेजना, अगर नहीं हुए हैं तो फिर आप मुझे बताना। इसको एक एग्जाम्पल से समझते हैं। अब आपने index dot H T M L file जो है वो काफ़ी टाइम पहले सर्वर से मांगी थी और अब आप उसको दोबारा चाहते हो, तो अब आप उसको बोलोगे कि इंडेक्स एच टी एम एल जो फाइल थी उसमें कोई चेंजेस हुए हैं क्या जब से मैंने लास्ट टाइम ऑर्डर किया था। अगर सर्वर कहता है हाँ, तो वो आपको नया रिस्पॉन्स जो है उस नए रिसोर्स के साथ आपको भेज देगा। बट अगर सर्वर कहता है नहीं उसमें कोई चेंजेस नहीं हुए, आपका कैशिंग मैकेनिज्म होगा जो बीच में सर्वर होगा कैशिंग का, या आपका जो ब्राउज़र होगा वो ही आपको बोलेगा कि मेरे पास जो ऑलरेडी स्टोर्ड रिसोर्स है आप उसी को ही एक्सेस कर लो, आपका टाइम और बैंडविड्थ भी सेव हो जाएगी। तो ये हमारा जो काम होता है इफ मॉडिफाइड सिंस हेडर का काम होता है। अब हम बात करते हैं if unmodified since header के बारे में। ये सेम उसी तरीके से काम करता है बट एक अपोजिट वे में काम करता है बेसिकली। अब यहाँ पर हम क्या बोलते हैं, जो इंडेक्स एच फ़ाइल जो मैंने एक्सेस किया था क्या उसमें कोई चेंजेस नहीं हुए हैं? ये कहेगा हाँ उसमें कोई चेंजेस नहीं हुए हैं, तो ठीक है भेज दो, तो उसको वो भेज देगा। बट अगर उसमें कोई चेंजेस हुए हैं तो ये बोलेगा ठीक है pre condition fail, status code four o one two, simple, मतलब ये उसका उल्टा काम कर रहा है यहाँ पर। तो ये काम जो होता है ये if unmodified since header का काम होता है। तो अब बात करते हैं रेंज हेडर के बारे में। रेंज हेडर बेसिकली क्या करता है, जब भी आप किसी रिसोर्स के बीच का कोई पार्ट एक्सेस करना चाहते हो तो उसके लिए हम रेंज हेडर को यूज़ करते हैं।
अब यहाँ पर जो हमारी रिक्वेस्ट है इसमें एक हमारे पास एम पी फोर पड़ा हुआ है, क्लिप है बर्थडे की। अब इसमें हम यहाँ से बोल रहे हैं जीरो से स्टार्ट करना और फोर नाइन्टी नाइन तक का जितना भी डेटा है वो मुझे ला के दे दो। तो ये जो काम होता है ये रेंज हेडर का काम होता है। जब भी आप ऑनलाइन स्ट्रीमिंग कर रहे हो वीडियोस की तब इस हेडर को आप वहाँ पर देख सकते हो। If range header, अब कई बार क्या होता है कि आप कोई रिसोर्स जो है वो इंटरनेट से अगर डाउनलोड करो तो बीच में अगर आप इंटरनेट डिस्कनेक्ट हो गया या सिस्टम आपका ऑफ हो गया, तो जब आप उस डाउनलोड को रिज्यूम करते हो तब ये हेडर यूज़ होता है। बेसिकली ये ये बताता है, ये सर्वर के पास जाता है और ये बोलता है कि अगर कोई रिसोर्सेज में इस डेट के बाद अपडेशन नहीं हुए हैं तो मेरे पास जो डेटा पड़ा हुआ है उसके बाद का जो डेटा नहीं है आप वो मुझे भेज दो। अब इसमें हम डेट भी बता सकते हैं और इसमें हम चाहें तो ई टैग दे के बता सकते हैं, दोनों चीज़ें ही हम कर सकते हैं इसमें। अब नेक्स्ट हमारा आता है max forward header. Max forward header क्या करता है, ये ये बताता है कि आपको डेस्टिनेशन पे पहुंचने के लिए इतने हॉप लेने हैं, इससे ज़्यादा हॉप नहीं लेना है। अब कई बार क्या होता है कि आप सर्वर के पास रिक्वेस्ट कोई भेजना चाहते हो तो बीच में क्या होता है प्रॉक्सी सर्वर्स भी होते हैं बहुत सारे। तो हम इस क्लाइंट रिक्वेस्ट में हम मैक्स फॉरवर्ड हेडर के थ्रू ये बताते हैं कि आपको तीन जंप से ज़्यादा नहीं लेने हैं। तो ये जो होता है ये मैक्स फॉरवर्ड का यूज केस होता है। रेफरल हेडर, अब इस हेडर को एक एग्जांपल से समझते हैं। अगर आप youtube.com पे हैं और राइट साइड में अगर कोई गेम की एड आ रही है, अगर आप उस लिंक पे क्लिक कर देते हैं तो आप उस वेबसाइट पे रीडायरेक्ट हो जाते हैं। तो वो जो वेबसाइट है वहां पर उस सर्वर को पता चल जाता है कि आप youtube.com पे थे और उसके बाद आप इनकी वेबसाइट पे आए हो, क्योंकि ये जो रेफरल हेडर होता है ये बता देता है कि आप पहले किस वेबसाइट पे थे और उसके बाद कहाँ से आए हैं आप। तो ये रेफरल हेडर का काम होता है। डेट हेडर बेसिकली ये क्या करता है, डेट बताता है। जो भी हम रिक्वेस्ट भेज रहे हैं उसमें अगर हम डेट हेडर को ऐड कर रहे हैं तो ये बताता है कि जो हमने रिक्वेस्ट भेजी है उसकी डेट क्या है। कनेक्शन हेडर, तो इस हेडर में आप दो चीजें देखेंगे, एक कीप अलाइव और क्लोज। कीप अलाइव का मतलब होता है कि अगर आपने किसी चीज़ के लिए रिक्वेस्ट किया है, अगर आपने आपको कोई रिसोर्स चाहिए, केक वाला इमेज ही ले लेते हैं हम, अगर आपने केक वाली इमेज के लिए रिक्वेस्ट किया है, अगर आपकी रिक्वेस्ट वो फुलफिल हो जाती है तो आप सर्वर को बोल सकते हैं कि कनेक्शन क्लोज करना है या नहीं करना है। अगर आप क्लोज बोल देते हैं तो उसी रिक्वेस्ट के बाद आपका जो कनेक्शन है वो क्लोज हो जाएगा, और अगर आप बोलते हैं कीप अलाइव तो उसके बाद भी आपका जो कनेक्शन है वो चलता रहेगा, उसके बाद भी आप रिक्वेस्ट कर पाएंगे, आपको बार बार हैंडशेक नहीं करना पड़ेगा, जो हम टीसीपी थ्री वे हैंडशेक करते हैं वो नहीं करना पड़ेगा। तो ये जो रोल होता है ये कनेक्शन हेडर का रोल प्ले होता है। वाया हेडर, अब कई बार क्या होता है कि आप जो रिक्वेस्ट भेज रहे हैं सर्वर के पास वो कई बार प्रॉक्सीज के थ्रू जाती है, तो वाया हेडर यही बताता है कि ये जो रिक्वेस्ट फाइनल रिक्वेस्ट मेरे पास आई है ये कहाँ कहाँ से होकर मेरे पास आई है, तो वो सारी जो डिटेल्स होती हैं वो वाया हेडर में होती हैं। अपग्रेड हेडर, ये प्रोटोकॉल बेसिकली क्या करता है कि आप जो करंट एग्जिस्टिंग प्रोटोकॉल है वो स्विच करने में हेल्प करता है। अब अपग्रेड हेडर में हम ये बता रहे हैं कि हमें जो नेक्स्ट प्रोटोकॉल है उसमें स्विच करना है, जो कि है हमारा वेब सॉकेट प्रोटोकॉल। तो अपग्रेड हेडर बेसिकली क्या होता है कि हमें जब भी प्रोटोकॉल से दूसरे प्रोटोकॉल में स्विच करना होता है एक से दूसरे में, तब हम इसको यूज करते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं कैश कंट्रोल हेडर के बारे में। ये हेडर काफी इंपॉर्टेंट है और आपको कई बार कई जगह देखने के लिए मिल जाता है। तो इस हेडर में मेजरली आप चार वैल्यूज को देखेंगे, no cache, no store, max age और ओनली if cached. तो सबसे पहले हम बात करते हैं नो कैश के बारे में। नो कैश में क्या होता है कि जब भी क्लाइंट सर्वर को रिक्वेस्ट भेजता है किसी रिसोर्स के लिए तो नो कैश उसको ये बताता है कि आपको डायरेक्टली जो कैश कर रखा है वो डेटा नहीं भेजना है, आपको पहले सर्वर के पास जाना है और वैलिडेट करना है, उसके बाद मुझे डेटा भेजना है। अगर चेंज हो गया तो, तो आप मुझे नया भेजेंगे और नहीं तो आप मुझे पुराना ही भेजेंगे, बट आप वैलिडेट करेंगे पहले। नेक्स्ट होता है हमारा no store. No store basically ये बताता है कि क्लाइंट जो भी रिक्वेस्ट कर रहा है और सर्वर से जो भी रिस्पॉन्स आ रहा है उसको स्टोर नहीं करना है कैश में, तो ये काम जो होता है नो स्टोर का होता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं मैक्स एज के बारे में। मैक्स एज से बेसिकली क्या करता है, जब भी हम रिक्वेस्ट करते हैं तो मैक्स एज के साथ हम कुछ सेकंड्स भी डालते हैं। इसका मतलब क्या होता है कि हम जो डेटा है वो हम कैश वाला भी ले सकते हैं, बट वो कुछ स्पेसिफिक टाइम ही पुराना होना चाहिए, मतलब 30 सेकंड पुराना होना चाहिए, 50 सेकंड पुराना होना चाहिए। ये जो हम टाइम देंगे उस पर डिपेंड करता है बेसिकली। तो ये वाला जो काम होता है मैक्स एज का काम होता है। अब ओनली if cash, अब कई बार क्या होता है कि हमें जो कैश कर रखा होता है डेटा वही चाहिए होता है, नया डेटा नहीं चाहिए होता है, तो हम उस केस में ओनली if cash वाला यूज करेंगे। तो इनमें से आप कोई एक भी यूज करेंगे। तो I hope ये आपको no cache, no store, max age और ओनली if cash वाली चीज समझ में आ गई है। तो अब हम बात करते हैं प्रैग्मा हेडर के बारे में। प्रैग्मा नो कैश और कैश कंट्रोल नो कैश में क्या डिफरेंस है? दोनों में ही कोई डिफरेंस नहीं है। प्रैग्मा हेडर हम बहुत पहले यूज करते थे, बट अब हम cache control no cache use करते हैं। जनरल हेडर्स, अब हमने जो बात किए थे वो रिक्वेस्ट हेडर थे, उनमें कुछ cache control, connection, date, pragma, upgrade और वाया, ये कुछ जनरल हेडर्स हैं जो हम रिस्पॉन्स साइड भी यूज कर सकते हैं, मतलब एज अ रिस्पॉन्स हेडर भी यूज कर सकते हैं। तो ये जनरल हेडर्स होते हैं, तो इनको आप प्लीज ध्यान रखना। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करेंगे, दूसरों के साथ शेयर करेंगे और डेफिनेटली चैनल को सब्सक्राइब करेंगे।